सो वेलकम वंस अगेन और आज हम एक नई वीडियो के साथ आ गए हैं जिसमें हम नई स्टोरी डिस्कस करेंगे। और इन स्टोरीज़ को डिस्कस करने का हमारा मेन मोटिव ये रहता है कि इन स्टोरीज़ में इंग्लिश जो है बड़ी इजी दी हुई है और इसके माध्यम से हम अपनी इंग्लिश को बिल्ड कर सकते हैं और इम्प्रूव कर सकते हैं। तो इसको, ये जो स्टोरी है इसे हम हिंदी में ट्रांसलेट करेंगे। साथ ही साथ इस स्टोरी में जो सेंटेंसेज हैं उनमें कौन-कौन सी ग्रामर यूज की गई है, इन सारी चीज़ों के बारे में भी अपन थोड़ी बहुत जानकारी लेंगे, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं। जैसे कि हमारा जो आज की स्टोरी का टाइटल है, टाइटल आल एंड द ड्रम, मतलब जयकाल तो समझते हो, जयकाल मतलब होता है सी आर, ठीक है, सी आर और एक ड्रम, इन इसकी स्टोरी है इन दोनों बीच में। ड्रम एक मतलब, ड्रम मतलब होता है बैंड एक तरीके से, ठीक है। चलिए फिर देखते हैं। लॉन्ग अगो, लॉन्ग अगो का मतलब होता है, देखिए लॉन्ग का मतलब होता है लंबे समय, ठीक है, लंबे समय। अगो मतलब होता है पहले, ठीक है, जैसे दो दिन पहले, टू डेज अगो, ठीक है, लंबे समय पहले, लॉन्ग अगो। इन अ जंगल मतलब एक जंगल में, in a jungle there lived a jackal called Gomaya, ठीक है। लॉन्ग अगो बहुत लंबे समय की बात है, एक जंगल में, देयर मतलब यहाँ से, एक जंग, यहाँ जंगल में लिव्ड रहता था ए जैकाल, एक सियार रहता था जिसे कॉल्ड की, कॉल्ड गोमाया, मतलब उसका नाम क्या था, गोमाया। लोग उसे किस नाम से पुकारते थे, गोमाया के नाम से, ठीक है, उसका नाम बताया जा रहा है। वन डे, वन डे मतलब एक दिन, ठीक है, वन डे मतलब एक दिन। He was very hungry, he किसका, किसको किया गया है, ही किसको इंडिकेट किया जा रहा है, जैकाल को, ठीक है। जैकाल कौन है, मेल जैकाल है ये, ठीक है, तो इसके लिए ही का यूज किया गया। अगर फीमेल जैकाल होता तो सी का यूज करते हैं। ही वॉज वेरी हंग्री, अब देखो ये पूरी स्टोरी जो है पास्ट में है तो अच्छे से समझना, ठीक है। ही वॉज वेरी हंग्री इसलिए वॉज का यूज किया गया है। वह बहुत भूखा था। He began to wander in search of food, वो क्या किया, ही बिगेन टू, बिगेन की, बिगेन क्या है, ये बिगिन की फर्स्ट फॉर्म है, ठीक है, B I G I N begin, begin की फर्स्ट फॉर्म क्या है, बिगिन, बिगिन का मतलब होता है शुरू करना, ठीक है। ही बिगेन टू वेंडर, एक सेकेंड से इरेज कर दें, हाँ, ही बिगेन टू वेंडर मतलब उसने घूमना स्टार्ट कर दिया, इन सर्च ऑफ फूड, किसमें, भो, फूड, सॉरी फूड यानी भोजन की तलाश में वह घूमना स्टार्ट कर दिया। वाइल वेंडरिंग मतलब घूमते समय, वाइल वेंडरिंग, वाइल के यूज करते हैं के समय, ठीक है, दौड़ते समय वाइल रनिंग, घूमते समय वाइल वेंडरिंग, ठीक है। While wandering he came across a battle field, ठीक है, वह किसके पास आया, बैटल फील्ड के पास आया।
He came across a battlefield. किसके पास आया? एक बैटल फील्ड। बैटल फील्ड मतलब समझते हो लड़ाई का क्षेत्र, जहाँ लड़ा, लड़ाई वड़ाई होती, जानवरों की लड़ाई होती है, युद्ध का मैदान, उस जगह वो आया, ठीक है। फिर in one corner of the battlefield lay a big drum under a tree. In one corner मतलब एक कोने में, कॉर्नर में, of the battlefield, battlefield के एक कोने में, ले अ बिग ड्रम, एक बड़ा सा ड्रम पड़ा हुआ था, under a bag, under a tree मतलब पेड़ के नीचे, अंडर मतलब नीचे, पेड़ के नीचे, पेड़ के नीचे मतलब बैटल फील्ड के, बैटल फील्ड के कोने में कहीं किना, किनारे में, कॉर्नर में एक पेड़ के नीचे बड़ा सा ड्रम पड़ा हुआ था, बड़ा सा बिग ड्रम, ठीक है। When he why, when the wind blew, wind मतलब हवा, ठीक है, ब्लू मतलब ब्लू, ब्लो की सेकंड फॉर्म। मैंने बोला पूरा टेंस, पूरा ये जो स्टोरी है आपका पास्ट में है, तो ब्लो की सेकंड फॉर्म क्या हो गई, ब्लू। तो जैसे ही हवा चली, ठीक है, यहाँ क्या बोला है, जैसे ही हवा चली, a tender, a tender branch close to the root of the tree struck the drum producing the sound of a drum beat. देखो a tender branch, tender branch मतलब, टेंडर मतलब होता कोमल, कोमल ब्रांच, ठीक है, टेंडर मतलब कमजोर या कि कोमल branch, close to root of the tree, जो कि, अ, ज-, अ, रूट ऑफ द ट्री मतलब जो पेड़ के जड़ के नज़दीक थी। स्ट्रक द ड्रम, क्या स्ट्रक द ड्रम मतलब स्ट्रिक मतलब होता है चिपकना, ठीक है, स्ट्रिक और एक तरीके से होता है, अ, मारना पीटना, ठीक है। तो वहाँ से स्टक से आवाज़ आई, भिड़ गई एक तरीके से कह सकते हो। Tree struck the drum producing the sound of a drum. अब प्रोड्यूस मतलब होता है निकलते हुए, द साउंड ऑफ किस, काहे का साउंड, ड्रम का साउंड, हाँ, producing the sound of a drum beat. अब एक ड्रम बीट की साउंड आई, समझ रहे हो, मतलब एक पेड़ की एक कोमल सी जो ब्रांच है ये हवा चलने से भिड़ गई किससे, ड्रम से, और इससे ड्रम बीट की आवाज़ आई। द जैकाल एग्जामिन्ड, जैकाल क्या किया, एग्जाम, एग्जामिन किया मतलब निरीक्षण किया इधर उधर, the drum from all side, drum का चारों तरफ से निरीक्षण किया, ये च-, लिखा ऑल साइड्स, ठीक है। एंड then फिर इसके बाद beat the drum with his front paws, फिर इसके बाद उसने क्या किया, बीट किया, मतलब, अ, जो ड्रम है ड्रम पर बीटा, बीट किया मतलब पीटा, the drum with his front paws, सामने के अपने पाँव से उसमें फट से पैर मारे, ठीक है। The drum made a sound, drum से एक साउंड किया, साउंड आया। द जैकाल थॉट, देखो यहाँ मेक की सेकंड फॉर्म मेड लगी है, पूरा सेंटेंस मैं फिर से बोल रहा हूँ पास्ट में है। तो the drum made a sound, make sound मतलब, अ, आवाज़ करना, ठीक है। तो जैकाल थॉट, जैकाल सोचा, पास्ट की बात हो रही है ना।
That there might be some small animal inside the drum. क्या सोचता है कि यह शायद इस ड्रम के अंदर there might be some small animal, छोटे स्मॉल एनिमल होंगे, जानवर होंगे इनसाइड द ड्रम, ड्रम के अंदर, and that would make a very tasty meal of him, और जो कि क्या हो जाएगा, मेरे बहुत अच्छे भोजन बन जाएंगे अगर मैं इन्हें बाहर निकालूं, ठीक है। Would make a very tasty, बहुत ही अच्छे, बहुत ही डिलीशियस मील मतलब भोजन बन जाएंगे फॉर हिम, किसके लिए, जैकाल के लिए। But he found the top of the drum too tough to tear off, लेकिन उसने क्या, उसे क्या मिला, ही फाउंड, उसे मिला the top of the drum, मतलब ड्रम के ऊपर, ऊपरी सतह, ऊपर की भाग जो है, टू टफ, बहुत ही टफ था, बहुत ही कठोर था, टू टीयर ऑफ, फाड़ने के लिए, मतलब इतना टफ था कि उसे फाड़ा नहीं जा सकता था। फिर देखो, द जैकाल थॉट, जैकाल ने सोचा, there must be some another, other animal inside this object. फिर से एक बार सोचा कि पक्का ना पक्का कोई ना कोई अलग जानवर है इस, अ, ड्रम के अंदर, और some other animals inside this object, ठीक है। और सोचा कि इस, ये जो चमड़ी है इसमें भी कोई ना कोई जानवर है। If only I could tear the skin I could eat the animal inside, but it is so tough. अब इसको ड्रम के बारे में नहीं पता, ठीक है। अब वो क्या सोचता है, अगर मैं इसकी स्किन को फाड़ दूं, ये क्या सोचा, ये जो इसकी स्किन है ये एक जानवर ही है एक तरीके से, ठीक है। यहाँ लिखा है एनिमल इनसाइड दिस ऑब्जेक्ट, तो अगर इसकी स्किन को मैं फाड़ दूं, I could eat, मैं खा सकता हूँ, द एनिमल इनसाइड, जो, जो कि जानवर अंदर है, इनसाइड मतलब अंदर, और इनसाइड मतलब पहले से अंदर है इसलिए, बट इट्स सो टफ, लेकिन ये तो बहुत कठोर है, क्या किया जाए। अब सोचने लगा, ये जैसे कि आप देख रहे हो, ठीक है, ये ड्रम है और ये जो टेंडर ब्रांच है इसने टक से आवाज़ आई थी तो डम की आवाज़ आई है, ठीक है। और ये जैकाल सोच रहा है, आगे बढ़े हम। फिर देखिएगा, so the jackal came up with a plan. अब जैकाल ने क्या किया, एक प्लान बनाया, केम अप, केम अप मतलब बनाया, विद अ प्लान, एक प्लान बनाया, एंड बिगेन, और, और, एंड बिगेन टू बीट, और क्या किया, बीट करना मतलब पीटना, बजाना स्टार्ट कर दिया। बिगिन फिर से मैंने बताया ना, बिगिन की सेकंड फॉर्म है बिगिन, तो पास्ट में है तो बिगिन हो गया, बिगिन टू बीट मतलब ड्रम बजाना स्टार्ट कर दिया। The drum with both his front watch paws, मतलब क्या, उस ड्रम को अपने सामने वाले दो पाँव से उसे बजाना स्टार्ट कर दिया। The sound of drum beat filled the whole jungle. अब ड्रम बीट का साउंड जो है इसने पूरे जंगल को भर लिया, मतलब इतना ज़्यादा आवाज़ आई, इतना डम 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 आवाज़ फेंकने लगा, ठीक है। साउंड, साउंड मतलब आवाज़, ड्रम बीट की आवाज़, फील्ड होल जंगल, पूरे जंगल में फैल गई। A leopard became curious when he heard the sound of the drum and came near it. अब क्या, लिपर्ड बिकेम क्यूरियस, क्यूरियस मतलब होता है जिज्ञासु, ठीक है। तो लिपर्ड का बड़ा जिज्ञासु लगा, बोले देखें है तो क्या चीज़ ये। When he heard the sound, जैसे उसने साउंड देखा, सुना, sound when he heard, heard hear की सेकंड फॉर्म है, ठीक है, तो हियर मीन्स सुनना, तो हर्ड जैसे उसने सुना। Of the drum and came near, कहे कि ड्रम की, ड्रम का साउंड, एंड पास आया। The jackal said to the leopard, jackal ने लिपर्ड से बोला, द जैकाल सैड पास्ट में है, ठीक है, योर मैजेस्टी मतलब हे हाइनेस मतलब हे महामहिम, देयर इज सम एनिमल, अब डर गया क्योंकि जैकाल है तो वो लिपर्ड है, तेंदुआ है। There is some animal hiding inside the drum, यहाँ पक्का ना पक्का कोई इस ड्रम के अंदर एक जंग, ज, कोई जानवर है जो कि हाइडिंग मतलब छिपा हुआ है, ठीक है, inside the drum. Since you have sharp claws and strong, you can tear off the top of the drum and catch the animal inside the drum. अब वो क्या बोलता है, जैसा कि यू हैव शार्प क्लॉज, आपके पास मतलब जो आपके पंजे हैं बड़े शार्प हैं, नुकीले हैं, एंड स्ट्रांग और बड़े मजबूत भी हैं। यू कैन टीयर, आप यू कैन टीयर ऑफ, आप इसे फाड़ सकते हैं, the top of the drum, तो ड्रम के टॉप को केवल आप ही फाड़ सकते हैं क्योंकि आपके पंजे भी मजबूत हैं और बड़े ही नुकीले हैं। And catch the animal inside the drum, और उस एनिमल को जो कि ड्रम में छिपा हुआ उसे आप पकड़ सकते हैं। The leopard who was hungry, अब लिपर्ड तेंदुआ जो था वो भी बड़ा भूखा था, who was very hungry, hit the top of the drum with his heavy paws, उसने क्या किया, बड़े ही जोरों से अपने पंजे से उस मतलब उस ड्रम में, उस ड्रम में top of the drum with his heavy paws hit किया, मार दिया, ठीक है। द ड्रम बर्स्ट, ड्रम फूट गया, ठीक है, ये बर्स्ट, बर्स्ट मीन्स फूटना। Open with a loud noise, और बहुत ही ओपन मतलब नॉइज आई, फटने की आवाज़ आई, open with a loud noise, but there was no animal inside, और लेकिन उस ड्रम के अंदर कोई भी एनिमल नहीं था। अब ऑब्वियस सी बात है ड्रम के अंदर एनिमल कहाँ से आएगा। अब ये सब, अब देखो ये जो जैकाल था ये सब इसलिए सोच रहा था कि जब उसने भट्ट भट्ट की आवाज़ मारी उसमें तो लगा कि आवाज़ कौन कर रहा होगा, क्योंकि उसे तो फिजिकल, उसे तो फिजिक, क्योंकि उसे तो फिजिक्स का ज्ञान नहीं था ना, <laughs> समझ रहे हो, तो उस, इसलिए उसने सोचा उसके ड्रम के अंदर कोई ना कोई जंग, जानवर है। द ड्रम वाज एम्प्टी, जब उसने फाड़ के देखा तो कुछ भी नहीं था, ड्रम पूरा खाली पड़ा था। ड्रम वाज एम्प्टी, एम्प्टी मतलब होता खाली। On finding the drum empty, अब जैसे the leopard was very angry and roared at the jackal, अब जैसे भी पता चला, जैसे उसे मतलब ड्रम कैसा मिला, एम्प्टी मिला, खाली मिला। The leopard was very angry, leopard बड़ा गुस्सा हुआ, एंड रोड, रोड, रोर मतलब होता है दहाड़ना, roared at the jackal, jackal की ओर तेज से दहाड़ा।
You have wasted my time, मतलब तुमने मेरा समय बर्बाद कर दिया। There is no prey inside the drum, यहाँ कोई भी शिकार नहीं है। ये प्रे का मतलब होता है शिकार, ठीक है, कोई भी शिकार इस ड्रम के अंदर नहीं है। Now I will kill and eat you, ठीक है, मतलब अब मैं तुम्हें मारूंगा और तुम्हें खा जाऊंगा, ठीक है, मतलब लिपर्ड वैसे भी मजबूत था, समझ रहे हो। अब यहाँ देखो फ्यूचर की बात की गई, यहाँ फ्यूचर सेंटेंस है, I will kill you, मैं तुम्हें मारूंगा और तुम्हें खा जाऊंगा। The leopard pounced on the jackal and ate him, leopard ने तेज से पंजे से मारा और जैकाल को मारा और खा लिया, ठीक है। अब मोरल इससे क्या निकल के आया, इससे सीख क्या मिली, ग्रीड इज ऑलवेज हार्मफुल, लालच बुरी बला है भाई। इसको लालच थी, ठीक है, फिर इसको भी लालच हुई, मतलब इसको ज़्यादा लालच हुई, इसकी वजह से इसकी हेल्प लिया। अब जानता नहीं था कि ये बड़ा मजबूत इंसान है, बड़ा ख़तरनाक इंसान है, मतलब जानवर है, सॉरी ख़तरनाक जानवर है, तो इसी को खत-, खा लिया, ठीक है। तो ये शॉर्ट स्टोरी से आपको अगर थोड़ा भी समझ में आया होगा और जिस भी ग्रामर सेक्शन में आपको दिक्कत जाती है कमेंट कर दे, तो मैं उस पर टॉपिक वाइज वीडियो भी बना दूंगा। ऐसी शॉर्ट स्टोरी वीडियोज़ लाता रहूँगा आपके लिए ताकि आप अपनी इंग्लिश को इम्प्रूव कर सकें। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी अदर टॉपिक के साथ, तब तक के लिए अलविदा, जय हिंद, जय भारत।